नमस्कार दोस्तों, मैं मुदिता आपका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल लक्ष्य IAS पे। चलते हैं एक कोटेशन की तरफ। हौसले के तरकश में तीर जिंदा रखो, हार जाओ जिंदगी में चाहे सब कुछ, मगर फिर से जीतने की उम्मीद जिंदा रखो। दोस्तों, आप हारते तभी हैं जब आपकी उम्मीद हार जाती है। जब तक आपकी उम्मीद जिंदा है आपको कोई नहीं हरा सकता। आज हम पढ़ेंगे भारत की राज्य व्यवस्था का एक बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर, राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट। तो आइए शुरू करते हैं। भारत के राष्ट्रपति या President of India, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर हो जाता है। सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए ये एक एवरग्रीन टॉपिक रहता है। क्यों? इसके तीन प्रमुख कारण हैं। राष्ट्रपति जो होते हैं वो संसद का एक अभिन्न अंग होते हैं। संसद के तीन अंग होते हैं, राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति। तो ये संसद का एक भाग होते हैं, इसलिए राष्ट्रपति इंपॉर्टेंट होता है। दूसरा, जो हमारी कार्यपालिका होती है उसके प्रमुख होते हैं राष्ट्रपति। कार्यपालिका में कौन-कौन आता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, सारा मंत्रिमंडल और महान्यायवादी। तो उसके जो प्रमुख होते हैं वो राष्ट्रपति होते हैं। बल्कि अगर वास्तविक प्रमुख पूछे तो प्रधानमंत्री होते हैं, पर जो सारा काम किया जाता है वो राष्ट्रपति के नाम पे ही किया जाता है। और तीसरा, जो राष्ट्रपति होते हैं वो सभी सेनाओं के प्रमुख होते हैं। इस कारण से जो राष्ट्रपति हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसके बाद क्या है कि राष्ट्रपति का उल्लेख कहाँ किया गया है? राष्ट्रपति का उल्लेख संविधान के भाग पाँच में और अनुच्छेद बावन से अठहत्तर तक संघ की कार्यपालिका का व्याख्या की गई है। संघ की कार्यपालिका में आ जाता है हमारा राज्यसभा, लोकसभा, संसद और राष्ट्रपति। पर हम इस चैप्टर में केवल उन्हीं अनुच्छेदों का अध्ययन करेंगे जो राष्ट्रपति से जुड़े हुए हैं। बाकी अनुच्छेद हम राज्यसभा, लोकसभा आगे आने वाले वीडियोस में करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि जो राष्ट्रपति हैं वो होते कौन हैं। जो राष्ट्रपति होते हैं, राष्ट्रपति भारत का प्रथम नागरिक होता है। यानी जो इंडिया है, भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? राष्ट्रपति होते हैं। और उनका ये दायित्व है कि उसकी अखंडता और जो संप्रभुता है उसको बना के रखें, ये राष्ट्रपति का दायित्व होता है। अब इतने बड़े मतलब भारत का प्रथम नागरिक है तो उनके चुनने के लिए योग्यता क्या होना चाहिए? सबसे पहले भारत का एक राष्ट्रपति होगा, इसका अनुच्छेद बावन में विवरण दिया गया है कि भारत के एक राष्ट्रपति होंगे। ठीक है, इसके बाद क्या है कि अनुच्छेद है अट्ठावन, यानी इसमें कहा गया है कि राष्ट्रपति को चुने जाने के लिए क्या योग्यता होना चाहिए, मतलब जिस व्यक्ति को राष्ट्रपति पद के लिए उतरना है उसमें क्या योग्यता होनी चाहिए। नंबर वन, वे भारत का नागरिक हो। जो भी व्यक्ति राष्ट्रपति पद के लिए जा रहा है वो भारत का नागरिक हो, यानी विदेशी या गैर भारतीय को राष्ट्रपति पद के लिए आवेदन नहीं भर सकता। दूसरा, उसकी उम्र 35 साल पूरी हो चुकी हो, मतलब वो 35 साल जो आयु है वो पूरी कर चुका हो, 35 साल से एक भी दिन कम नहीं होना चाहिए। उससे ऊपर मैक्सिमम कितना भी हो सकता है, लेकिन मिनिमम 35 साल होना चाहिए। तीसरा, लोकसभा का सदस्य बनने योग्य हो, मतलब कि जो लोकसभा है उसका सदस्य चुने जाने योग्य हो। ऐसा कंपलसरी नहीं है कि उसको लोकसभा या राज्यसभा का मेंबर होना चाहिए।
निर्वाचित होने के योग्य हो। जो क्वालिटी लोकसभा में निर्वाचित होने के लिए चाहिए वो उसके अंदर होनी चाहिए। और चौथा, किसी की लाभ के पद पे ना हो। लाभ का पद मतलब कि जैसे उसका अपना बिजनेस ना हो, कोई सरकारी नौकरी में ना हो। जैसे कि प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति या राज्यपाल का जो पद होता है उसे लाभ का पद नहीं माना जाता, ठीक है। तो अगर वो किसी लाभ के पद पे नहीं है और पैंतीस साल उम्र पूरा कर चुका है, भारत का नागरिक है, तो वो राष्ट्रपति पद के लिए ठीक है उम्मीदवार। इसके साथ साथ उसे कुछ अलग से चीज़ें चाहिए होती हैं। वो क्या होता है कि जो राष्ट्रपति पद के लिए जाएगा उसे पचास अनुमोदक और पचास प्रस्तावक उसके पास होने चाहिए। अनुमोदक और प्रस्तावक क्या होते हैं? वो लोग जो आपको बोलेंगे कि हाँ आप राष्ट्रपति बनने के लिए ठीक हो। तो ऐसे पचास अनुमोदक कौन होते हैं? वो संसद या सांसद या विधायक होने चाहिए। मतलब आपके पास पचास सांसद या विधायक होने चाहिए जो आपको हस्ताक्षर करेंगे। तो इस तरीके से आपके पास पचास अनुमोदक और पचास प्रस्तावक होने चाहिए, तभी आप उम्मीदवार बन सकते हैं। तो ये तो वही होगा जो एक राजनेता होगा या फिर जिसके पास इतनी पावर होगी, जो इतने टाइम से पॉलिटिक्स में होगा, तभी इतने लोगों को जानता होगा। इसके साथ क्या होता है कि जब पर्चा भरा जाता है, मतलब राष्ट्रपति के लिए आप जाते हैं, तो कुछ जमानत राशि भरनी पड़ती है आरबीआई को। वो जमानत राशि होती है पंद्रह हज़ार रुपये। वैसे आप किसी भी चुनाव में अगर लड़ते हैं तो आपको एक जमानत राशि भरनी पड़ती है। वो इसलिए भरवाई जाती है कि अजूल फिजूल के कोई भी पर्चा ना भर दे। अगर कोई भी भर देगा तो बहुत सारे पर्चे हो जाएंगे और चुनाव आयोग को कठिनाई होगी। तो उस पर लगाम लगाने के लिए एक जमानत राशि भरी जाती है कि अगर आपको इतना मिनिमम वोट नहीं मिलता तो आपको वो जमानत राशि जब्त हो जाएगी, जिससे कि अंकुश लगाया जा सके जो वोट फालतू में मतलब जो आवेदन कर रहे हैं। तो पंद्रह हज़ार रुपये उनको जमानत राशि जमा करनी पड़ती है। और अगर उनका मिनिमम मिनिमम कितना होता है कि वन बाय छः, मतलब जितना टोटल वोट पड़ा है उसका अगर एक बटा छः अगर नहीं पाया उस उम्मीदवार ने, तो उसकी जो जमानत राशि है वो जब्त हो जाती है। अब जमानत राशि आरबीआई के पास चली जाएगी और अगर वन बटा छः से ज़्यादा उन्होंने पा लिया तो उनकी जमानत राशि वापस मिल जाएगी, जीत जाते हैं तो भी वापस। अब इससे प्रश्न आया था कि राष्ट्रपति के जो जमानत राशि जमा की करते हैं तो उसका मतलब कितना वोट मिलता है, तो ऑप्शन में था एक बटा चार, एक बटा दो, मतलब कितना मिनिमम वोट होना चाहिए। तो ये याद रखना है कि किसी भी चुनाव में एक बटा छः मिनिमम वोट चाहिए होता है उम्मीदवार को, जिससे उसकी जमानत राशि जब्त ना हो। ये हो गई योग्यता अनुच्छेद अट्ठावन में। अब है राष्ट्रपति का निर्वाचन। राष्ट्रपति का निर्वाचन अनुच्छेद चौवन और पचपन में बताया है। चौवन में बताया है कि राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होगा और पचपन में निर्वाचन के तरीके को बताया है। तो एक एक करके हम पढ़ते हैं। सबसे पहले कि जो निर्वाचन राष्ट्रपति का होता है वो निर्वाचक मंडल द्वारा होता है। जैसे मैंने आपको बताया था कि भारत में अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है, मतलब जो सर्वशक्ति है, सर्वशक्ति कौन है? राष्ट्रपति है। उसका चुनाव जनता डायरेक्ट नहीं करती, यानी प्रत्यक्ष रूप से ना कर कर अप्रत्यक्ष रूप से करती है। तो अप्रत्यक्ष रूप से कैसे होता है कि जनता अपने सांसद और विधायकों को चुनती है और वो सांसद और विधायक जाके हमारे राष्ट्रपति जी को चुनते हैं। तो राष्ट्रपति का चुनाव एक निर्वाचन मंडल द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? निर्वाचन मंडल के द्वारा। अब निर्वाचन मंडल कौन होता है? निर्वाचन मंडल होता है ग्रुप ऑफ मेंबर्स, लोग होते हैं। इनका चुनाव चुनाव आयोग करवाता है, लेकिन अब वो लोग कैसे सेलेक्ट होंगे? तो वो लोग सेलेक्ट होते हैं निर्वाचक मंडल में होते हैं। कौन-कौन से सदस्य वो हम देखते हैं। सदस्य में कौन-कौन शामिल होते हैं? लोकसभा के निर्वाचित सदस्य, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य, लोकसभा के निर्वाचित सदस्य और विधानसभा के निर्वाचित सदस्य। कई बार इन दोनों को मिला के लिखा जाता है कि संसद के निर्वाचित सदस्य। जहाँ पे संसद आ गया तो आप खुद समझ जाइए संसद के दोनों सदन यानी लोकसभा राज्यसभा, या फिर इस तरीके से भी बोलेंगे कि लोकसभा के निर्वाचित सदस्य और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य। विधानसभा, आपको पता है कि जितने भी राज्य हैं सब में विधानसभा होती है, तो उसके निर्वाचित सदस्य। और दिल्ली और पुडुचेरी के विधानसभा के निर्वाचित सदस्य। दिल्ली और पुडुचेरी दो केंद्र शासित ऐसे प्रदेश हैं जहाँ की विधानसभा है पर वो केंद्र शासित प्रदेश है, तो वहाँ के निर्वाचित सदस्य मिलकर ये पूरा निर्वाचन मंडल बनाते हैं जो राष्ट्रपति के लिए वोट देते हैं। अब इसमें भी एक बात आ जाती है कि मनोनीत सदस्य नहीं लिए जाते। आपको पता है कि लोकसभा में मनोनीत सदस्य होते हैं जिन्हें राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है। राज्यसभा में मनोनीत सदस्य होते हैं बारह, लोकसभा में दो, विधानसभा में मनोनीत सदस्य होते हैं जिन्हें राज्यपाल। मनोनीत सदस्य वो होते हैं जो शिक्षा और कार्य मतलब संस्कृति में अलग-अलग क्षेत्रों में जिन्होंने अच्छा काम किया होता है उन्हें बिना चुनाव लड़े राष्ट्रपति डायरेक्ट नॉमिनेट कर देते हैं और डायरेक्ट वो उसके सदस्य बन जाते हैं। तो जो ऐसे मनोनीत सदस्य हैं वो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते, चाहे वो लोकसभा के हों, राज्यसभा, विधानसभा या पुडुचेरी, किसी के भी मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते। ठीक है, तो मनोनीत सदस्य में भाग नहीं लेते। उसके बाद क्या होता है कि जो विधान परिषद होती है, विधान परिषद के सदस्य भी इसमें भाग नहीं लेते। विधान परिषद क्या होती है कि जो राज्य होता है, जैसे संसद हुई तो संसद में केंद्र में राज्यसभा लोकसभा, इसी तरह राज्य में विधानमंडल में विधानसभा और विधान परिषद होती है। पर जो विधान परिषद है, परिषद सभी राज्यों में नहीं होती। विधान परिषद बनाने का दायित्व किसके पास है? विधानसभा के पास है। वो चाहे तो विधान परिषद बना सकती है, चाहे तो नहीं। तो क्या है कि विधान परिषद केवल सात राज्यों में है, इसलिए विधान परिषद के सदस्य भी इसमें भाग नहीं लेते, वरना किसी राज्य में ज़्यादा विधानसभा विधान परिषद दोनों के वोट आ जाएंगे और कहीं में से विधानसभा के आएंगे। तो इसलिए ये दोनों बात भी याद रखने योग्य है। एग्जाम में प्रश्न आता है कि मनोनीत सदस्य वोट देते हैं, विधान परिषद के लोग वोट देते हैं विधानसभा के, तो ये ध्यान रखना है कि विधान परिषद के कभी नहीं देते।
इसके बाद अब लोग चुन लिए गए, अब Voting होगी। तो Voting कैसे होगी कि पूरे मतलब पूरे भारत के सवा सौ करोड़ लोगों का दायित्व किस पे है, विधानसभा के लोग के और संसद के लोग, वो लोग मिलकर वोट दे रहे हैं। अब वोट कैसे देंगे? एक वर्ड आता है अनुपातिक प्रतिनिधि प्रणाली। अनुपातिक मतलब रेशो, रेशो जो विधायक हैं और सांसद हैं उनके वोट का कैसे होगा वो हम देखते हैं। चलिए देखते हैं क्या होता है कि जो एक विधायक होता है, एक विधायक का वोट कितना होगा, उस राज्य की कुल जनसंख्या अपॉन में राज्य के विधानसभा के कुल निर्वाचित सदस्य। तो इसका इस तरीके से फॉर्मूला बना लिया जाता है कि P by Q into one by thousand एक विधायक का वोट वैल्यू होती है। ठीक है, तो एक विधायक का वोट वैल्यू को हम P बटे में Q, P को क्या होता है कि उस राज्य की कुल जनसंख्या, जैसे उत्तर प्रदेश है तो उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या अपॉन में राज्य के विधानसभा के कुल निर्वाचित सदस्य, जो टोटल निर्वाचित सदस्य चुने गए हैं उससे भाग दे देते हैं और थाउजेंड से डिवाइड कर देते हैं, तो हमें एक विधायक का मत मूल्य निकल जाता है, यानी जो एक विधायक जी हैं उनके वोट की कितनी वैल्यू है, इतनी सारी जनता को एक विधायक रिप्रेजेंट करता है। और एक सांसद की वोट वैल्यू क्या होती है, कुल विधायकों का मत मूल्य, यानी टोटल जो विधायक हैं उसका टोटल किया जाता है और निर्वाचित सांसदों की जो टोटल संख्या है उससे डिवाइड करते हैं तो एक सांसद का, तो लगभग ये और ये बराबर आता है जब इस तरीके से निकाला जाता है। तो इससे पेपर में क्वेश्चन कैसे आ जाता है, इसको स्टेटमेंट में बना देंगे कि कुल जनसंख्या को भाग करते हैं विधानसभा के कुल सदस्य से, विधान परिषद के कुल सदस्य से, तो आपको फॉर्मूला एज इट इज़ याद करना है कि कुल निर्वाचित सदस्यों से भाग करते हैं। आपको फॉर्मूला याद नहीं होगा तो बिल्कुल कंफ्यूज कर देंगे और आप सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो इस तरीके से लगभग साढ़े पाँच लाख विधायकों का रेशो होता है और साढ़े पाँच लाख सांसदों का वोट वैल्यू होता है। लगभग दस लाख वोट वैल्यू से राष्ट्रपति को चुना जाता है। ठीक है, इतनी सारी जनता का अप्रत्यक्ष रूप से राष्ट्रपति का चुनाव होता है। इसके बाद अब चुनाव होगा तो क्या होता है कि इसकी काउंटिंग कैसी होगी, तो काउंटिंग कैसे होती है, एकल संक्रमणीय मत पद्धति। अब ये क्या होता है कि जैसे हम लोग नॉर्मल Voting में देखते हैं कि किसी एमएलए वगैरह का वोट पड़ रहा है, किसी विधायक का, तो क्या होता है जिसको सबसे ज़्यादा वोट मिलता है वो जीत जाता है, भले एक वोट भी ज़्यादा हुआ तो वो जीत जाता है। लेकिन राष्ट्रपति बहुत उच्च पद है, तो इसके लिए क्या होता है कि इसमें कौन जीता है इस तरीके से नहीं होता। इसमें क्या होता है कि जैसे तीन लोग खड़े हुए राष्ट्रपति के चुनाव के लिए, ए बी सी, ये है राम, ये है श्याम, ये है गीता। ठीक है, राम, श्याम और गीता। ठीक है, तो जैसे जो वोट दे रहे हैं निर्वाचक मंडल के, उन सबके पास एक एक कॉपी है या फिर एक एक चिट है। ठीक है, तो उसमें उनको क्या देना होगा, वरी वरीयता देनी होती है, नंबरिंग देनी होती है कि मैंने वोट दिया कि राम को राष्ट्रपति बनना चाहिए वन नंबर पे। अगर राम नहीं बनता तो गीता को बनना चाहिए टू नंबर पे, ठीक है। और अगर गीता नहीं बनती तो श्याम को बनना चाहिए, ठीक है। इस तरीके से नंबरिंग दी जाती है। इसी तरह हर जितने भी वोटर्स हैं वो सब नंबरिंग देते हैं। तो क्या होता है, काउंटिंग होती है। अब काउंटिंग होती है तो ऐसे होती है कि वन वन नंबर पे सबसे ज़्यादा किसको रखा गया है, तो वन नंबर पे सबसे ज़्यादा अगर पचास परसेंट से अधिक वोट मिल जाता है जिसको, तो वो बन जाता है राष्ट्रपति। फिफ्टी परसेंट प्लस वन, यानी कि पचास परसेंट से एक भी ज़्यादा हो जाता है तो वो चुनाव जीत जाता है और राष्ट्रपति बन जाता है। जैसे आपको पता है कि किसी कंपनी का कोई पचास से ज़्यादा एक परसेंट भी शेयर खरीद लेता है तो उसका वो हो जाता है। तो इसी तरह राष्ट्रपति के चुनाव में होता है। तो इसमें क्या होता है, कुल वैध मतों का पचास परसेंट, ठीक है, प्लस जितना साढ़े दस लाख की वो वोट वैल्यू पड़ी है तो कुल वैध मतों का पचास परसेंट प्लस वन वो जीत जाता है। अब क्या होता है, जो वन नंबरिंग है अगर वो पचास परसेंट से कम आ रही है, नहीं आ रही है, तो क्या होता है, अब सेकंड नंबर वाले पे काउंट किया जाएगा कि दूसरे नंबर की वरीयता सबसे ज़्यादा किसको दी गई है, तो वो काउंट होगा। अगर उस पर भी पचास परसेंट पूरा नहीं होता तो तीसरे नंबर की वरीयता काउंट होती है। ये प्रक्रिया तब तक चलती रहती है जब तक राष्ट्रपति नहीं चुन लिया जाता, क्योंकि चुनाव दोबारा नहीं कराए जाते। तो इसी को हम क्या कहते हैं, एकल संक्रमणीय पद्धति या एकल हस्तांतरित पद्धति, यानी ट्रांसफ़र करते रहते हैं जब तक एक चुनाव एक को राष्ट्रपति नहीं चुन लिया जाता, ठीक है। तो इस तरीके से हमने चौवन और पचपन अनुच्छेद को देख लिया। इसके बाद क्या होता है, यह मैंने बता दिया प्रथम चरण में वरीयता के मतों पे होता है गिनती। इसके बाद क्या होता है, राष्ट्रपति चुनाव से संबंधित सभी विवादों का फैसला उच्चतम न्यायालय करता है। अब चुनाव में कोई गड़बड़ी है, सही तरीका नहीं हुआ या कुछ फिक्सिंग थी, कुछ गलत तरीका हुआ, तो उसका क्या होता है, उसकी जो फैसला लेता है वो उच्चतम न्यायालय होता है। उच्चतम न्यायालय में ही जाएगा, उच्च न्यायालय या जिला न्यायालय में नहीं जाता। और जो चुनाव होता है वो गुप्त मतदान होता है, बिना डिस्कशन के लोग अपनी अपनी वरीयता Voting कर देते हैं, ठीक है। हमेशा उच्चतम न्यायालय इसका फैसला करता है। इसके बाद क्या आता है, राष्ट्रपति का कार्यकाल। जो राष्ट्रपति का कार्यकाल है इसका विवरण दिया गया है अनुच्छेद छप्पन में। अनुच्छेद छप्पन में बताया गया कि जो राष्ट्रपति का कार्यकाल है वो पाँच वर्ष का होगा। जब भी राष्ट्रपति शपथ ले लेते हैं उसके बाद पाँच साल तक वो राष्ट्रपति उस पद पर बने रहेंगे। ऐसा नहीं है कि जैसे कार्यपालिका में प्रधानमंत्री हैं, अगर लोकसभा भंग हो गई और वो प्रधानमंत्री नहीं रहे, दोबारा चुनाव होता है, तो उससे राष्ट्रपति के पद पर फर्क नहीं पड़ता। राष्ट्रपति अपने शपथ से पाँच साल के लिए बने रहेंगे जब तक वो इस्तीफा ना दे दें या उनका कार्यकाल ना पूरा हो जाए, ठीक है। तो इस तरीके से राष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। इसके बाद क्या होता है, अनुच्छेद सत्तावन। अनुच्छेद सत्तावन में पुनर्विच निर्वाचन की बात कही गई है कि राष्ट्रपति का पुनर्निर्वाचन। तो राष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच साल पे ख़त्म हो गया तो क्या वो दोबारा चुने जा सकते हैं? हाँ, चुने जा सकते हैं। अगर दोबारा वो नामांकन करते हैं और उनको वोट मिलता है तो वो चुन जा सकते हैं। फिर क्या वो दोबारा चुने जा सकते हैं? हाँ, दोबारा भी चुने जा सकते हैं। तो भारत में क्या है, कोई कितनी बार भी राष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकता है, उसमें कोई फिक्स वैल्यू नहीं है कि आप सात बार, पाँच बार, छः बार, ऐसा कुछ नहीं है, आप जितनी बार चाहो उतनी बार लड़ सकते हो और जितनी आयु तक चाहो उतनी आयु तक लड़ सकते हो। अगर आप जीतते हो तो आप राष्ट्रपति बन सकते हो। लेकिन अमेरिका के संविधान में ऐसा है कि एक व्यक्ति दो से अधिक बार राष्ट्रपति नहीं बन सकता। इसी तरह अलग-अलग देशों में अलग-अलग नियम कानून हैं। भारत में भी ये है, पर भारत में अभी तक कोई दो बार नहीं बना है। सिर्फ जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, भारत के प्रथम राष्ट्रपति, वो दो बार बने थे। उन्नीस सौ बानबे से उन्नीस सौ सत्तावन तक उनका लगातार दो बार कार्यकाल रहा है। आगे चलते हैं अनुच्छेद 60। अनुच्छेद 60 में बोला गया है राष्ट्रपति को शपथ। जो राष्ट्रपति हैं वो शपथ दिलाते हैं, शपथ दिलाने के बाद ही वो भारत के राष्ट्रपति होते हैं। तो उन्हें शपथ कौन दिलाता है? तो उन्हें शपथ दिलाते हैं सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। जो सुप्रीम कोर्ट होगा उसके जो हेड होंगे, सबसे मुख्य न्यायाधीश होते हैं, वो उनको शपथ दिलवाते हैं। और अगर वो उपस्थित नहीं है किसी कारणवश तो सर्वोच्च न्यायालय में जो वरिष्ठ न्यायाधीश होंगे वो उनको शपथ दिलाएंगे। इसके बाद आता है अनुच्छेद इकसठ, सिक्सटी वन। तो इसमें बोला गया है कि राष्ट्रपति पर महाभियोग। अब राष्ट्रपति बन गए, किसी कारणवश अगर राष्ट्रपति को हटाना है तो उन पर क्या होता है, महाभियोग, महाभियोग लगाया जा सकता है। अब जो ये महाभियोग वर्ड है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, इससे कई बार प्रश्न पूछा जाता है, क्योंकि जो राष्ट्रपति के अलावा जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश होते हैं, इसके अलावा उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं, उनके लिए भी यही प्रक्रिया होती है अगर उन्हें उनके पद से हटाया जाना है तो। तो क्या होता है कि राष्ट्रपति पे जो महाभियोग है केवल तीन आधार पे लाया जा सकता है कि अगर उनने लोकतंत्र यानी कि जो संविधान है उसका उल्लंघन किया है, दुर्व्यवहार किया है या अक्षमता है, मतलब वो उस पद को ग्रहण करने योग्य नहीं है, कैपेबल नहीं है, कोई उनने दुर्व्यवहार किया है या फिर वो अक्षम, अ, मतलब उसमें क्षमता नहीं है, तो ही उन पर महाभियोग लाया जा सकता है। अब ये प्रश्न आता है कि महाभियोग कहाँ लाया जा सकता है संसद में? तो संसद में महाभियोग कहीं भी लाया जा सकता है, चाहे तो लोकसभा में चाहे तो राज्यसभा में। एक सदन में लाया जाएगा, उसमें पास होता है तो दूसरे सदन में जाएगा, उसमें भी पास होता है तो ओके हो जाएगा। लेकिन इसमें एक कंडीशन है कि उससे चौदह दिन पहले, महाभियोग लाने से चौदह दिन पहले उसका रिपोर्ट करना होता है, नोटिस देना होता है राष्ट्रपति को। अगर राष्ट्रपति को चौदह दिन पहले रिपोर्ट देते हैं, अगर वो इस्तीफा दे देते हैं तो नहीं लाया जाएगा, फिर बात खत्म। और अगर वो नहीं देते फिर राष्ट्रपति पे महाभियोग लाया जाएगा। अगर दोनों सदनों में पास हो जाता है तो उन्हें उनके पद से हटा दिया जाएगा, और अगर उसकी भी जांच होती है, अगर नहीं हुआ तो हो सकता है ना भी हटाया जाए। तो ये प्रक्रिया है पूरा उनको हटाने की। इसके बाद आता है अनुच्छेद बासठ। अनुच्छेद बासठ में क्या है कि राष्ट्रपति का पद रिक्त होने की स्थिति में, अब राष्ट्रपति का पद अगर रिक्त हो सक जाए, बहुत सारे कारण है कि हो सकता है कि उनका कार्यकाल पूरा हो जाए, या फिर हो सकता है कि वो त्यागपत्र दे दें, या हो सकता है कि उनकी मृत्यु हो जाए, या कोई अलग कंडीशन हो सकता है, कुछ काम के लिए उन्हें छुट्टी लेना पड़े। तो क्या होगा कि अगर उनका जो पद है वो रिक्त है तो वो रिक्त नहीं होना चाहिए। अगर रिक्त है तो छः महीने के भीतर भीतर चुनाव करा लिए जाएंगे और जब चुनाव कराए जाएंगे तो जो नया राष्ट्रपति बनेंगे, चुनाव कराने के बाद नए राष्ट्रपति बनेंगे, जब तक वो अपना पद नहीं संभाल लेते तब तक जो पहले राष्ट्रपति हैं वो उस पद पे बने रहेंगे। ये भी प्रश्न आया था कि जो नए राष्ट्रपति, पुराने राष्ट्रपति हैं वो कब तक, जैसे कार्यकाल पूरा होगा तब पद छोड़ देंगे या नए पद राष्ट्रपति के आने, मान लो इनका पाँच साल पहले वाले का पूरा हो गया, लेकिन उसके बाद भी ये तब तक रहेंगे जब तक नया राष्ट्रपति अपना पद ग्रहण नहीं कर लेता। तो ये तो हो गया कि अगर उनका मतलब कार्यकाल ख़त्म हो गया है। दूसरा क्या है कि अगर वो किसी कंडीशन से नहीं है तो क्या होता है कि अनुच्छेद पैंसठ में कहा गया है कि जो उपराष्ट्रपति होते हैं वो राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेंगे। अब उपराष्ट्रपति अगर राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेंगे तो उनके लिए क्या होता है कि इनको राष्ट्रपति के भांति ही माना जाएगा। राष्ट्रपति को जितना वेतन, भत्ते और शक्तियाँ दी जाती हैं वो भी उपराष्ट्रपति के पास होंगी, लेकिन मैक्सिमम छः महीने तक ही उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के तौर पर कार्य कर सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने राष्ट्रपति से जुड़े हुए सभी पहलुओं को देख लिया। इसके अलावा ये आता है कि राष्ट्रपति के पास बहुत सारी शक्तियाँ होती हैं, विधायी शक्ति, वित्तीय शक्ति, ठीक है। बहुत सारा प्रश्न आता है कि उनके पास पावर वीटो होती है, पॉकेट वीटो होती है, ये वीटो क्या होता है, पावर शक्तियाँ कैसे होती है, राष्ट्रपति इन शक्तियों का इस्तेमाल कैसे करते हैं, तो इसका हम अगले चैप्टर में पढ़ेंगे। ये राष्ट्रपति का चैप्टर यहाँ पूरा होता है। अगर आपको चैप्टर अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों के साथ। देखते रहें और खुश रहें। देखने के लिए धन्यवाद।